यात्रियों कृपया ध्यान दीजिए, चेन्नई से मंगलूर तक जाने वाली वेस्ट कोस्ट एक्सप्रेस थोड़ी ही देर में प्लेटफॉर्म नंबर एक पर आएगी।
नमस्कार, मैं Prasad आपका IRFC के IPO review में स्वागत करता हूँ। IRFC एक गवर्नमेंट कंपनी है, लेकिन ये बाकी गवर्नमेंट कंपनी से बहुत अलग है क्योंकि इसका NPA that is non performing asset zero है। जबकि हम देखते हैं कि कई सारी बैंक्स और NBFC कंपनीज के NPAs काफ़ी बढ़ रहे हैं, वही IRFC का NPA लगातार जीरो है। तो आज हम इसे इंटरेस्टिंग IPO के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, जिसमें हम IPO के बेसिक्स, कंपनी का Business model, कंपनी के पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स और आखिर में कंपनी के वैल्यूएशन के बारे में बात करेंगे। So let's begin. और अगर आप चैनल पर नए हो या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही इस बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। IRFC का ये IPO 18 january से 20 january यानी मंडे से लेकर वेंसडे तक खुला रहेगा। इस IPO का प्राइस बैंड 25 रुपीज़ टू 26 रुपीज़ है और एक लॉट में 575 शेयर्स रहेंगे। यानी IPO के एक लॉट को Apply करने के लिए आपके पास कम से कम पंद्रह हज़ार रुपये होने चाहिए। इस टोटल इश्यू की साइज है 4633 करोड़, जिसमें से लगभग 3200 करोड़ कंपनी के पास जाएंगे, वही बाकी अमाउंट गवर्नमेंट के पास जाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट इस इश्यू के जरिए अपना कुछ स्टेक बेच रही है। 25 january को शेयर्स की अलॉटमेंट होगी और 29 january को कंपनी के शेयर्स NSE और BSE पर लिस्ट हो जाएंगे। अब बात करते हैं IRFC के Business model के बारे में। IRFC एक NBFC that is non banking finance corporation है जो 1986 में शुरू हुई थी। Company directly ministry of railways के साथ काम करती है और IRFC that is Indian Railway Finance Corporation, इसके नाम से ही पता चलता है कि कंपनी इंडियन रेलवे को फाइनेंस प्रोवाइड करती है। फाइनेंशियल ईयर 2020 में इंडियन रेलवेज के 48.22% कैपिटल एक्सपेंडिचर को IRFC ने फाइनेंस किया है। इंडियन रेलवेज IRFC का मेन कस्टमर है, लेकिन उसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंडर जो कंपनीज आती है जैसे कि RailTel corporation, Konkan railway corporation, Pipavav railway corporation etcetera, IRFC generally दो तरह से फाइनेंसिंग करती है। पहला है कि वो इंडियन रेलवेज को जिन किसी एसेट्स की जरूरत है उन्हें खरीद लेती है और फिर उन एसेट्स को इंडियन रेलवेज को लीज पर देती है। जनरली ये लीज बहुत ही लॉन्ग टर्म होती है जो कि 15 से 30 साल तक होती है। तो IRFC Indian railways के लिए लोकोमोटिव्स, वैगन्स, कोचेस और क्रेन्स इन जैसे कई सारे एसेट्स खरीद लेती है और उसे इंडियन रेलवेज को लॉन्ग टर्म लीज पर देती है और उसमें अपनी कुछ मार्जिन रखकर अच्छा खासा रेवेन्यू और प्रॉफिट भी कमाती है। और दूसरा है कि वो डायरेक्ट फाइनेंसिंग भी प्रोवाइड करती है। 31 मार्च 2019 को इंडियन रेलवेज के पास 12,108 लोकोमोटिव्स थे, जिसमें से 85% लोकोमोटिव्स IRFC ने फाइनेंस किए थे। इसी तरह कंपनी के पैसेंजर कोचेस, वैगन्स और बाकी एसेट्स भी IRFC ने हेवीली फाइनेंस किए हैं। तो जैसे कि हमने देखा कि IRFC का मेन कस्टमर है इंडियन रेलवेज, तो अगर इंडियन रेलवेज की ग्रोथ होती है तो उसे ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी और ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी तो IRFC को उससे फ़ायदा मिलेगा। तो सिंपली हम कह सकते हैं कि जितनी ज़्यादा इंडियन रेलवेज की ग्रोथ होगी उतना ही ज़्यादा IRFC का फ़ायदा होगा। इसलिए हमें ये देखना बहुत ज़रूरी है कि इंडियन रेलवेज की ग्रोथ किस तरह से हो रही है और आगे उसके फ्यूचर प्रॉस्पेक्टस कैसे हैं।
इंडिया का जो टोटल रेलवे रनिंग ट्रैक है उसकी ग्रोथ पिछले कुछ सालों से काफ़ी स्लो चल रही है, जो कि कंपाउंडेड सालाना 1.29% चल रही है। अगर हम पिछले छह साल के पैसेंजर कैरियर्स की ग्रोथ देखते हैं तो वो कंपाउंडेड सालाना 2.81% है। इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स पिछले छह सालों में सालाना 4.82% से बढ़े हैं और नंबर ऑफ स्टेशन साल 2001 से लेकर 2019 तक कंपाउंडेड सालाना 0.38% से बढ़ रहे हैं। ये नंबर थोड़े स्लगिश जरूर है, लेकिन इंडियन रेलवेज एक कैपिटल हेवी बिजनेस है। उनको अगर थोड़ा भी बिजनेस अपना बढ़ाना है तो बहुत ज़्यादा कैपिटल रिक्वायरमेंट होती है और फिर उससे IRFC को भी फायदा मिलता है। हर 10 लाख लोगों के पीछे इंडिया में जो रेलवे ट्रैक है वो काफ़ी कम है, तो वहाँ पर भी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है और गवर्नमेंट भी इंडियन रेलवेज में अच्छी खासी अमाउंट इन्वेस्ट करने की प्लानिंग कर रही है। इस कोविड नाइन्टीन से पहले इंडिया में करीब 2.3 करोड़ लोग डेली बेसिस पर इंडियन रेलवेज यूज़ करते थे। अभी एक्चुअली कोविड नाइन्टीन की वजह से नंबर ऑफ ट्रेन्स भी कम हो गई है, लेकिन जल्दी ये सारी चीज़ें रिकवर हो जाएगी। अब बात करते हैं कंपनी के पॉजिटिव एंड Negative factors के बारे में। तो शुरुआत करेंगे पॉजिटिव फैक्टर्स से। कंपनी का पहला पॉजिटिव फैक्टर है कि कंपनी के फाइनेंशियल्स बहुत ही स्ट्रांग है। कंपनी का रेवेन्यू बहुत ही कंसिस्टेंटली बढ़ रहा है। 2015 में कंपनी का रेवेन्यू 6,940 करोड़ था, उसके बाद वो कंसिस्टेंटली बढ़ता चला गया। आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि कंपनी का रेवेन्यू कितने कंसिस्टेंटली बढ़ा है। पिछले पाँच सालों में कंपनी का रेवेन्यू कंपाउंडेड सालाना 14.7% से बढ़ा है। वही अगर हम कंपनी के प्रॉफिट की बात करते हैं तो कंपनी का प्रॉफिट भी बहुत कंसिस्टेंटली बढ़ा है। फाइनेंशियल ईयर 2015 में कंपनी का प्रॉफिट 758 करोड़ था, जो कि कंसिस्टेंटली बढ़ते बढ़ते फाइनेंशियल ईयर 2020 तक 3659 करोड़ हुआ है, यानी कंपाउंडेड सालाना 37% से बढ़ा है, जो कि एक बहुत ही आउटस्टैंडिंग ग्रोथ है। कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आपको कंपनी का लॉन्ग टर्म डेट जरूर ज़्यादा दिखेगा, लेकिन कंपनी एक NBFC कंपनी है जिसका काम ही ये है कि कम इंटरेस्ट में लोन लेना और जितने इंटरेस्ट रेट पर उसे लिया है उससे ज़्यादा रेट पर उसे दे देना। कंपनी का दूसरा मेन एडवांटेज ये है कि कंपनी की जो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग है वो बहुत ही कम है। वो इसलिए क्योंकि कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है और उसके साथ ही कंपनी का जो NPA है वो जीरो है। तो इन सारी वजह से कंपनी की जो क्रेडिट रेटिंग है वो बहुत ही अच्छी है, जिसकी वजह से कंपनी को कम कॉस्ट में कैपिटल बोरो करने में आसानी होती है। और किसी भी NBFC कंपनी का यही टारगेट होता है कि कम से कम इंटरेस्ट रेट पर वो कैपिटल बोरो कर पाए और फिर अच्छी खासी मार्जिन रखकर उस अमाउंट को किसी और को लेंड कर पाए। तो IRFC मेनली अलग-अलग तरीके के बॉन्ड से पैसा रेज करती है। वो टैक्सेबल और टैक्स फ्री बॉन्ड्स के जरिए काफ़ी सारा पैसा रेज करती है। साथ ही LIC जैसी गवर्नमेंट कंपनी से भी वो पैसा रेज करती है। कंपनी का तीसरा सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि कंपनी का Business model बहुत ही लो रिस्क है। इसके कई सारे रीजंस हैं। पहला रीजन ये है कि कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है और उसका NPA भी जीरो है, यानी जो भी एसेट्स कंपनी लीज के तौर पर दे रही है या फिर लोन दे रही है वो पूरा का पूरा लीज और लोन अमाउंट कंपनी को इंटरेस्ट के साथ सही सलामत वापस मिल रहा है। और गवर्नमेंट कंपनी होने की वजह से गवर्नमेंट सपोर्ट भी रहता है। अगर एक्सीडेंट की वजह से IRFC के किसी एसेट का नुकसान हो जाता है तो वो लॉसेस मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को पास ऑन किए जाते हैं, उसका IRFC के फाइनेंशियल्स पर कोई भी असर नहीं होता है। और क्योंकि IRFC mainly Indian railways और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंडर जो कंपनीज आती है उन्हें ही फाइनेंसिंग प्रोवाइड करती है, तो ये भी गारंटीड होता है कि वो पैसा वापस मिलेगा ही मिलेगा।
इंडिया में एक और कई सारी NBFCs NPA से लड़ रही है, वही IRFC आराम से बैठकर जीरो NPA का आनंद ले रही है। और कंपनी की एक और खास बात यह है कि कंपनी का ये पूरा बिजनेस मैनेज करने के लिए कंपनी के पास सिर्फ 26 एम्प्लॉयज हैं और ये 26 एम्प्लॉयज काफी एफिशिएंटली कंपनी का ये पूरा बिजनेस हैंडल कर रहे हैं। इसके अलावा कंपनी के दो और एडवांटेजेस ये है कि कंपनी की मार्केट में मोनोपोली है और कंपनी रेगुलर डिविडेंड्स भी दे रही है। जहां इंडियन रेलवेज की फाइनेंसिंग की बात आती है तो उन्हें IRFC ही फाइनेंसिंग प्रोवाइड करती है, उसका कोई भी कंपटीटर मार्केट में नहीं है। और अगर कंपनी के डिविडेंड्स की बात की जाए तो फाइनेंशियल ईयर 2018 में कंपनी ने 233 करोड़ का डिविडेंड दिया था। फाइनेंशियल ईयर 2019 में कंपनी ने 375 करोड़, फाइनेंशियल ईयर 2020 में 200 करोड़ और फाइनेंशियल ईयर 2021 के फर्स्ट हाफ तक कंपनी ने 500 करोड़ का डिविडेंड दे दिया है। तो ऑन एन एवरेज कंपनी का डिविडेंड पे आउट रेशियो 4% निकल कर आता है, जो कि बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। तो इससे हमें यह भी पता चलता है कि कंपनी रेगुलर तौर पर डिविडेंड दे रही है। अब बात करते हैं कंपनी के Negative पॉइंट्स के बारे में। कंपनी का पहला Negative पॉइंट ये है कि धीरे-धीरे गवर्नमेंट रेलवेज का प्राइवेटाइजेशन कर रही है। करीब 150 प्राइवेट ट्रेन शुरू करने का गवर्नमेंट का इरादा है। अगर रेलवे का प्राइवेटाइजेशन आगे चलकर और बढ़ता है तो उसका IRFC के बिजनेस पर जरूर इंपैक्ट होगा, क्योंकि एक रिस्क फैक्टर ये भी है कि इंडियन रेलवेज और IRFC दोनों भी गवर्नमेंट के अंडर आती है। तो गवर्नमेंट अगर रेलवे के प्राइवेटाइजेशन जैसी पॉलिसीज लाती है जो IRFC के लिए फेवरेबल नहीं है तो उसका भी IRFC के बिजनेस पर इंपैक्ट होगा। फिलहाल का रेलवे का जो प्राइवेटाइजेशन है या फिर प्राइवेट ट्रेन्स है वो रेलवे के टोटल ऑपरेशंस के मुकाबले बहुत ही कम है, तो ऐसे में फिलहाल तो उसका कुछ खास इंपैक्ट IRFC पर नहीं होगा। अब बात करते हैं कंपनी के वैल्यूएशन के बारे में। 25 से 26 रुपए के प्राइस बैंड पर कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन करीब 33,000 करोड़ के करीब निकल कर आ रहा है और फाइनेंशियल ईयर 2020 में कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 3659 करोड़ है। तो अगर हम यहाँ पर कंपनी का प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो निकालते हैं, जिसका फॉर्मूला है market capitalisation divided by net profit, तो वो निकल कर आता है 9। कंपनी का कोई डायरेक्ट कंपटीटर तो नहीं है, इसलिए हम कंपनी का पीई रेशियो किसी और के साथ कंपेयर नहीं कर सकते, लेकिन कंपनी के स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स और स्ट्रॉन्ग ग्रोथ से ये जरूर दिखाई देता है कि कंपनी का ये वैल्यूएशन जस्टिफाइबल है। और अगर हम सिंपली पीईजी फॉर्मूला Apply करते हैं तो पीईजी फॉर्मूला हमें बताएगा कि कंपनी की ग्रोथ अगर आने वाले सालों में 9% से ज़्यादा होती है तो फिर कंपनी अंडर वैल्यूड है। पिछले कई सालों से कंपनी की ग्रोथ अबाउट 10% ही चल रही है, तो ऐसे में कंपनी के वैल्यूएशन में कोई भी प्रॉब्लम नजर नहीं आ रहा है। और जहां तक बात रही कंपनी के रिस्क की, तो कंपनी का डायरेक्ट बिजनेस इंडियन रेलवेज पर डिपेंड है और आने वाले टाइम पीरियड में इंडियन रेलवेज के पास एक ही चीज़ है और वो है ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज, यानी एक्सपांशन और आगे बढ़ने के अलावा इंडियन रेलवेज के पास और कोई चारा नहीं है। तो ऐसे में IRFC को इसका फायदा हो सकता है। तो यहाँ पर हमने कंपनी के सारे फैक्टर्स आपके सामने रखे हैं, वो चाहे पॉजिटिव फैक्टर्स हो, Negative factors हो या फिर वैल्यूएशन की बातें हो। अब इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको अपनी डिसीजन लेनी है। अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करने की प्लानिंग कर रहे हो तो मार्केट में क्या बज़ चल रहा है इस पर भी आपको ध्यान देना होगा। तो फिलहाल मार्केट में कंपनी के बारे में तो पॉजिटिव बज़ चल रहा है, लेकिन धीरे-धीरे सारी चीज़ें आपको ट्रैक करनी होगी।
तो आप इस IPO में इन्वेस्ट कर रहे हैं या फिर नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप IPO में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो उसके लिए डीमैट अकाउंट कंपलसरी होता है, तो वो डीमैट अकाउंट आप Upstox के साथ ओपन कर सकते हो, जिनके ब्रोकरेज चार्जेस और बाकी चार्जेस काफ़ी कम है। साथ ही वो एक रतन टाटा फंडेड कंपनी है, जिससे ट्रस्ट फैक्टर का भी कोई इश्यू नहीं आएगा। Upstox का फिलहाल Free Demat account ऑफर शुरू है, जिसमें आपका डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट फ्री में खुल जाएगा। अगर आप नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक करके Upstox के साथ सक्सेसफुली अकाउंट ओपन करते हो तो आपको FinnovationZ की तरफ से सरप्राइज गुडीज मिलेगी। 2017 में यूनियन कैबिनेट ने 5 रेलवे कंपनीज के IPO की अनुमति दी थी, जिनमें से 4 कंपनीज लिस्ट हो गई हैं, जो कि IRCON international, RITES, rail Vikas Nigam limited और IRCTC थी। और अब बची हुई IRFC का भी IPO आ रहा है। वैसे गवर्नमेंट का 2.1 लाख करोड़ का डाइवेस्टमेंट टारगेट था, जिसमें LIC का IPO भी कंपनी इस फाइनेंशियल ईयर में लाना चाहती थी। 31 मार्च 2021 तक आएगा ऐसा नहीं लग रहा है। उसके बारे में हम जल्द एक वीडियो में आपको अपडेट भी करेंगे कि कहां तक उसकी प्रोसेस आ चुकी है। अगर हम इन 4 रेलवे कंपनीज की बात करते हैं जो रिसेंटली लिस्ट हो गई है, तो उसमें से इरकॉन इंटरनेशनल की लिस्टिंग निगेटिव में गई थी, जहां पे लिस्टिंग के दिन 13% का लॉस हुआ। राइट्स में लिस्टिंग के दिन 15% का प्रॉफिट हुआ है। रेल विकास निगम लिमिटेड में लिस्टिंग के दिन निग्लिजिबल प्रॉफिट हुआ है। वहीं IRCTC में लिस्टिंग के दिन बहुत ही ज़्यादा यानी 115% का प्रॉफिट हुआ है। तो IRFC के इस IPO को हम आपको फेसबुक और इंस्टाग्राम पर लाइव Apply करके भी दिखाएंगे। अगले वीडियो में हम इंडिगो पेंट्स के IPO का रिव्यू लेकर आ रहे हैं, जो कि 20 तारीख से 22 तारीख के बीच खुला रहेगा। और उस वीडियो में हम इंडिगो पेंट्स और IRFC इन दोनों IPO के रिव्यूज को कंपेयर करके भी बताएंगे। So see you there very soon. तो आज का ये वीडियो अपने सारे दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज का वीडियो देखने के लिए और हमसे जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।